hello friends, मैं हूँ Rupa और Rupa ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं फिर से हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो आज की जो रेसिपी है बहुत ज़्यादा पौष्टिक है, विटामिन, कैल्शियम, प्रोटीन, आयरन से भरपूर है। कहें इसको आपको ज़रूर डाइट में शामिल करना चाहिए और बहुत ही जल्दी बनके तैयार होगी और बहुत ही कम तेल मसालों में। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए। अगर आपको कैल्शियम की कमी है या आयरन की कमी है या विटामिन की कमी है तो आपको ज़रूर खाना चाहिए। मैं आपको इसके फ़ायदे भी बताऊंगी साथ में। सबसे पहले आप जान लीजिए कि पत्तियां है क्या चीज़ का। ये पत्तियां हैं सहजन का, यानी इसे munga, ड्रम स्टिक, इसके तरह तरह के नाम है, moringa, इसके बहुत तरह के नाम है, उसी तरह के इसके बहुत तरह के फ़ायदे भी हैं। लेकिन क्या है कि बहुत से लोग के बार बातों का जानकारी नहीं होता है यहाँ पे कि इसकी रेसिपी बनती है या इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं या इसे खाने से हमें क्या-क्या लाभ मिलता है। दूध, दही, छाछ जो फ्रूट हम लोग खाते हैं उससे इसको आपको दस गुना ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इसको खाने से जितने ये मतलब कि पौष्टिक होते हैं। लेकिन हम चीज़ों कुछ चीज़ों के बारे में ऐसे कहा जाता है ना कि जानकारी नहीं हो तो वो चीज़ हमारे लिए वेस्ट ही होती है, वही बात है। तो यही चीज़ हमारे साथ भी होता है, बहुत लोग इसकी जानकारी नहीं होती है। तो जैसे कि किसी को बीपी हाई रहती है या फिर कमज़ोरी रहती है, छोटे बच्चों को कमज़ोरी रहती है, कैल्शियम की कमी रहती है, शरीर में खून नहीं बनती है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ये तो थोड़ी सी कड़वी लगती है लेकिन रेसिपी जब बन जाती है ना तो बहुत ही टेस्टी बनती है। इसकी चाय भी बनती है, तरह तरह की रेसिपी बनती है। तो हमने सारे पत्ते को जो निकाल लिया है पत्तियों को, और यहाँ पे हमने कम से कम दो सौ तीन सौ ग्राम लगभग ये पत्ते होंगे। तो इस तरह से पत्तियाँ का इस्तेमाल किया है हमने और डंठल है जो सारे को हमने फेंक दिया है। और इस पत्ते को अच्छे से साफ़ कर लीजिए, चाहे तो आप डंठल से तोड़ने से पहले भी धो सकते हैं या फिर बाद में भी धोकर तैयार कर सकते हैं। तो आज की जो रेसिपी बनेगी उसमें हम पत्ते को कटिंग करेंगे। पहले हम आपके साथ sahjan ke patton ki pakaude बनाना सिखाए थे जो आपने बहुत पसंद किया और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होते हैं, टेस्टी भी लगते हैं खाने में। लेकिन आज हम आपको जो रेसिपी बताएँगे उसमें आपको मतलब कि ऑयल की ज़रूरत नहीं, तेल डालने की ज़रूरत नहीं, Bina Tel ka jo nashta है बन के तैयार होगा और उससे भी ज़्यादा ये टेस्टी और हेल्दी बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे हम पत्तियों को चॉप कर रहे हैं इस तरह से, बस बारीक बारीक टुकड़ों में पत्तियों को काट लेते हैं। बहुत ही अच्छी सॉफ्ट होती है तो आराम से ये कट जाती है। तो इसके बाद काटने के बाद पत्तियों को एक बर्तन में डाल लेते हैं। ये हेल्दी के साथ साथ वेट लॉस में भी काम करेगा। तो इसके लिए हम यहाँ पे ले रहे हैं दो चम्मच बेसन और साथ में यहाँ पे ले रहे हैं प्लेन वाला आधा कटोरी हमने ओट्स लिया। आपको पता है कि ओट्स कितना हेल्दी वर्जन है और वेट लॉस में खाना हो या हेल्दी रहना हो या हेल्दी डाइट में शामिल होता है। और आधा कटोरी हमने लिए है सूजी। हमने दो चम्मच बेसन, आधा कटोरी ओट्स, आधा कटोरी हमने सूजी लिया। तीनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसी के साथ इसमें कुछ सब्जियां ऐड करेंगे, जैसे कि इसमें बारीक कटा हुआ थोड़े प्याज डाल देंगे एक काट कर, और साथ में डाल देंगे सात से आठ लहसुन की कलियाँ अगर आप खाते हो तो। और इसमें हमने तीन चार मिर्ची को बारीक काट कर इस तरह से लिया है, क्योंकि हम मिर्ची पाउडर का इस्तेमाल नहीं करेंगे आज की रेसिपी में। और स्वाद अनुसार नमक यहीं पे आपको ऐड कर देना है। और साथ में डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर कलर के लिए और थोड़ी सी इसमें कसूरी मेथी भी ऐड कर देना है। और यहाँ पे हमने लिया है थोड़ी सी यहाँ पे आमचूर पाउडर और चाट मसाला। आधी छोटी चम्मच के लगभग हमने साबुत जीरा भी इसमें डाला है फ्लेवर के लिए। यहाँ पे जीरा पाउडर भी आप डाल सकते हैं। और सारी चीज़ों को क्या करना है, यहाँ पे हाथों से मिक्स करना है ताकि जो पत्ते के जूस है उसे हम निकाल सके। थोड़ी बहुत इसमें जूस होगी और इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी करके ऐड करें, क्योंकि इसमें ओट्स डाले हैं, सूजी डाली है मैंने, बेसन डाली है, तो सारी चीज़ों को हम थोड़ी थोड़ी पानी डालकर इसे हम सॉफ्ट सा डो बना के तैयार करेंगे। इसमें आपको ज़्यादा पानी नहीं डालना है, वरना जो हमारा डो बनेगा वो गीला हो जाएगा। इस बात को आपको ख्याल रखना है। यहाँ पे जितनी भी हमने चीज़ें डाली है वो सारी चीज़ें हैं जो हेल्दी है। अगर ये नाश्ता अगर एक बार दिन में कभी भी आप खा लें तो आपको पूरे दिन अलग से कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है। प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन्स, आपको पोटेशियम जो भी चाहिए शरीर को सारा चीज़ मिल जाएगा एक ही नाश्ते में। इतना ये हेल्दी है और ये हमारे घर में अवेलेबल होता है, हमारे आसपास होता है, लेकिन हमें सही चीज़ों की जानकारी नहीं रहने के कारण हम लोग यूज़ नहीं कर पाते हैं। तो ये सब चीज़ों को आप मिश्रण को इस तरह से आप बना के तैयार कर लीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लग रही है हमें कमेंट करके बताइएगा। और अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंड के साथ। तो इधर हमने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे डो बना दिया है। अब इसे क्या करेंगे कि ढक कर इसे हम थोड़ी देर के लिए रख देते हैं ताकि ओट्स और सूजी हमारा है अच्छे से है जो फूल जाए और जो हमने नमक डाला है ना, जिससे कि हमारे पत्ते हैं वो जूस भी छोड़ देंगे अच्छे से। देखिए थोड़ा सा जो हमारा डो था वो गीला सा हो गया, बस हमें इसी तरह से चाहिए। अगर इस तरह से आपका अगर नहीं हो तो थोड़ा सा हल्का फुल्का पानी भी मिला लीजिएगा, इस तरह का ही डो चाहिए। अब चलिए चलते हैं बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे थोड़ा सा इसमें हम तेल डालेंगे एक चम्मच के लगभग सारे अप्पे पैन में, क्योंकि आज की जो रेसिपी हम बनाएंगे अप्पे पैन में ही बनाएंगे। और यहाँ पे हम आपको बता दें कि यहाँ पे आपको दो रेसिपी हम शेयर करेंगे, एक अप्पे पैन में, और अगर आपके पास अप्पे का पैन नहीं हो तो हम आपको एक और भी तरीका बनाएंगे जिससे कि आप बना सकते हैं आसानी से, क्योंकि हर किसी के पास अप्पे पैन नहीं होता है। तो मैं आपको दूसरे तरीक़ा से भी बनाना बताऊंगी। तो थोड़े थोड़े इसमें बैटर है जो डाल देना है और थोड़ा सा ऊपर से सफ़ेद तिल है जो डाल दे रहे हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। बस क्या होता है, ऐसे नाश्ता है जो सुंदर दिखता है और खाने में भी अच्छी लगती है, क्रंची लगती है सफ़ेद तिल जब पक जाती है तो। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे ढक देंगे। क्या वैसे क्या होगा, जल्दी है जो मतलब कि नाश्ता हमारा है जो बन के तैयार हो जाएगा। और ये देखिए एक तरह से हमारा है जो नाश्ता है जो पक गया है, तो दूसरी ओर इसे पलट देते हैं। आपको दूसरे बार ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ज़्यादा ऑयली खाना चाहते हैं तो आप ऑयल ऊपर से डाल सकते हैं, वरना इतने में ही ये बन के तैयार हो जाएगा। क्योंकि हमने सूजी डाली है और जो ओट्स डाले हैं ना, उससे एक खस्तापन इसमें आ जाता है, जिससे कि हमें इसमें ज़्यादा ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे तो आप बिना तेल के भी ये नाश्ता है जो बना के आप तैयार कर सकते थे अप्पे के पैन में। और देखो उलटते पलटते हमारा जो नाश्ता है फ्रेंड्स बन के तैयार हो गया। आप देख पा रहे हो कितना ये सुंदर और क्रिस्पी लग रहा है ना। ये जितना सुंदर है उतना ही ये हेल्दी और टेस्टी है और कोई नहीं कह सकता है कि हरा भरा जो हमारा नाश्ता है सहजन के पत्तों से बन के तैयार हुआ है, जिसे पेट तो भरेगा पर मन नहीं भरेगा और पूरे दिन आपको एकदम पेट भरा भरा एहसास होगा। आप टिफ़िन में इसे देना पसंद करेंगे, बच्चे बड़े सभी से खाना पसंद करेंगे अगर आप इस बार ऐसे बना कर देखेंगे तो। बच्चे को या बड़े को बाहर जंक फ़ूड खाने की लत हो तो इस तरह से chatpata nashta हेल्दी सा अपने तरीके से अपने घर वाले बच्चों को दे और ख़ुद भी खाएं। ये हमारा एक नाश्ता है जो बनके तैयार हो गया है। अब हम आपको दूसरा तरीका बताएंगे, वो इससे भी ज़्यादा आसान है और झटपट से बनने वाला है। देखिए हमारा नाश्ता कितना सॉफ्ट है और सुंदर बना है। तो चलिए बताते हैं आपको। एक पैन लिया है हमने और थोड़ा सा इसमें हमने तेल लिया है। तेल हम फिर भी बोल रहे हैं कि ऑप्शनल है, पूरी तरह से बिना तेल का भी बनाया जा सकता है। नॉन स्टिक पैन में थोड़ा सा सफ़ेद तिल डाला है और बैटर हमने थोड़ा सा मतलब बचा के रखी थी मैं आपको बताने के लिए कि जो भी आपको तरीका अच्छा लगे, जो आपको आसानी से बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं हो, वही आप बनाएं। और थोड़ा सा सफ़ेद तिल डालकर हमने इसे ढक दिया था। बस आपको एक ही बार मतलब कि ढकना है, दूसरी बार जब इसे पलटना है तो आपको नहीं ढकना है। और उलटते पलटते ये देखिए हमारा नाश्ता है जो इस तरह से बनके तैयार हो जाता है। ये चिल्ले की तरह इसे सेक के तैयार कर लीजिए। कितना देखने में सुंदर लगता है हरा भरा नाश्ता और खाने में बेहद ही टेस्टी लगती है। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। तो हमारी सहजन की दोनों रेसिपी आपको कैसी लग रही है फ्रेंड्स, हमें कमेंट करके ज़रूर अपनी राय दीजिएगा। और मेरी आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक छोटा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा। और ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वो बिल्कुल फ्री है फ्रेंड्स। अच्छी अच्छी ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के लिए और सहजन से जुड़ी आपको कोई भी रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ हमें बताइएगा कि मैं गांव में रहती हूँ और एक से एक तरीके से मुझे सहजन की रेसिपी आते हैं तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और इधर मैं दिखाती हूँ कि जो नाश्ता हमारा बना है वो कितना है जो सॉफ्ट बन के तैयार हुआ। ये देखिए, खाते ही मुंह में घुल जाए, बेहद ही तीखी चटपटी बहुत ही अच्छी लगती है। मैं क्या बताऊँ आपको, आप इसे बना के ट्राई करेंगे तो बहुत अच्छी लगेगी। मैंने इसे प्लेन दही के साथ सर्व किया, आप इसे कोई भी चटनी या रायते के साथ सर्व कर सकते हैं। बाय।